नमस्कार दोस्तों, Tata मोटर की तरफ से एक बड़ी खबर आ रही है, बड़ा बयान आ रहा है मैनेजमेंट की तरफ से। तो क्या ये बड़ा बयान है, इसको देखेंगे और एनालाइज करेंगे कि आने वाले दिनों में किस तरह से ट्रेड कर सकता है Tata मोटर का शेयर। लगभग 80 रुपीज़ से 130 रुपये तक आया है ये, और कोविड 19 से पहले ये काफ़ी ऊपर की तरफ कारोबार किया करता था, लगभग 150 160 से ऊपर की तरफ कारोबार कर रहा था और एक तरह से ऐसा लग रहा था कि 200 को क्रॉस करके अच्छा खासा गेन हो सकता है, बट कोविड 19 के कारण इसमें भारी गिरावट आई है, लगभग 70 रुपीज़ तक आया है और वहाँ से 130 रुपये तक आया है। तो मैनेजमेंट भी एक तरह से फिक्रमंद है और पिछले कुछ सालों में एक तरह से Tata मोटर ने डिविडेंड भी नहीं दिया है, प्लस जो शेयर होल्डर्स हैं उनको अच्छा रिटर्न नहीं मिला है। तो इसके वजह से इन, इनके जो चेयरमैन हैं एन चंद्रशेखरन जी, तो उनका बड़ा बयान आया है। उन्होंने ये कहा है कि अगले तीन साल में कर्ज मुक्त हो जाएगी Tata motors, शून्य डेप्ट हो जाएगा, zero debt हो जाएगा। तो ये एक बड़ा बयान है Tata motors के लिए भी और Tata मोटर के जो शेयर होल्डर्स भी हैं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करिए। आप लोगों को इसी तरह से इंडिया का जो share market है, स्टॉक मार्केट है, उसका अपडेट, एनालिसिस सारा कुछ लेटेस्ट देने की कोशिश करते हैं। यूट्यूब की तरफ से आपको नोटिफिकेशन मिलता है जब भी वीडियो अपलोड होगा। पहले आपने देखा था कि आ, कुछ बिक्री करने वाले हैं Tata motors, तो वो डिनाई किया था। तो कोशिश कर रहे हैं कंपनी की डेप्ट को कम किया जाए। Tata मोटर के जो चेयरमैन हैं एन चंद्रशेखरन जी ने कहा है zero debt करेंगे अगले तीन साल में, और डेप्ट लगभग 61,000 करोड़ के आसपास है और इसमें कॉस्ट कटिंग की बात कही है उन्होंने। और सबसे बड़ी जो ब्रिटेन में है ब्रिटिश सब्सिडरी है जगुआर एंड लैंड रोवर, तो उसमें हो सकता है कि कुछ हिस्सेदारी बेचें, बट ये है कि अभी Tata मोटर ने डिनाई किया था उसको। Tata मोटर का चार्ट लगा हुआ है दोस्तों, और इसमें जो कैंडल्स हैं वो डेली वाइज हैं और आरएसआई को भी लगाया गया है। और देखते हैं इसका जो अगला रेजिस्टेंस क्या होगा। आज खबर की वजह से ये ऊपर की तरफ है और लगभग 131 की तरफ कारोबार कर रहा है, और इसने जो हाई बनाया था कुछ दिन पहले 132 के आसपास तक था, तो वहाँ से फिर गिरावट आई और ये 119 रुपया तक आई, यानी मीन्स एक सपोर्ट जो होगा इसका 119 का होगा डेली वाइज के हिसाब से। अब देखिए ऊपर का रेजिस्टेंस अगर हम देखें ऊपर की तरफ अगर कहाँ तक जा सकता है, अगर 132 और 133 को ब्रेक करके, तो उसमें से देखिए ये जो जिस तरह से गिरावट रही थी यहाँ पे, तो एक ऊपर का 142 तक जाता हुआ देख सकता है। बट एक ध्यान देने वाली बात ये है, एक महत्वपूर्ण बात ये है कि इसमें एक गिरावट भी हो सकती है। यहाँ पे 132 से 140 के बीच से गिरावट भी हो सकती है। अब खबर तो है, आपने देखा कि न्यूज़ है, बिग न्यूज़ है, बड़ा स्टेटमेंट है Tata मोटर की तरफ से। अब वो आने वाले समय में बढ़ेगा शेयर। बट ये है कि अभी देखा आपने कि रिजल्ट में कमी पेशी है, तीस हज़ार करोड़ का इनका रेवेन्यू रहा है और प्रॉफिट में भी लगभग नौ हज़ार करोड़ का नुकसान रहा है, पिछले क्वार्टर में भी नुकसान था। अब रेवेन्यू बढ़ेगा और डेप्ट कम होगा तो डेफिनेटली स्टॉक ऊपर की तरफ जाता हुआ दिख सकता है। ये एक राहत है उन लोगों के लिए जो कोविड नाइन्टीन से पहले आ, लिए हुए हैं और अब अनलॉक ग्रोथ की बात चल रही है, तो डेफिनेटली स्टॉक ऊपर की तरफ जाता हुआ दिख सकता है। इसमें क्या करना चाहिए, देखिए इसको मंथली के हिसाब से देखते हैं क्योंकि उसमें ज़्यादा क्लैरिटी आती है। देखिए अभी मंथली के हिसाब से हम आरएसआई को देखें तो फोर्टी टू में है, यानी मीन्स अभी ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखेगा आपको। बट ये है कि डेली वाइज यानी मीन्स आपको हफ्ते भर या महीने भर में आपको करेक्शन दिखेगा, क्योंकि काफ़ी लोग जो दस परसेंट बीस परसेंट में कारोबार करते हैं। अब देखिए अस्सी रुपीज़ में आपको जब ये एटी रुपीज़ के आसपास था तो बहुत सारे लोगों को बताने की कोशिश थी कि Tata मोटर को रखिए आप और पाँच छः महीने दीजिए आप, हो सकता है दिवाली तक आपको एक सौ तीस, एक सौ चालीस तक जाता हुआ दिखे, क्योंकि ग्रोथ की बात चल रही थी, आने वाले दिनों में ग्रोथ हो सकती है। उस वक्त तो अप्रैल में तो एक भी गाड़ी नहीं बिकी थी, तो अब जो है धीरे धीरे आप देख रहे हैं फेस्टिवल सीजन आ रहे हैं, दिवाली आएगा और आप देख रहे हैं कि और भी फेस्टिवल्स आएंगे, तो उसके अनुसार फिर गाड़ियां बिकेंगी तो आपको स्टॉक्स ऊपर की तरफ जाते हुए दिखेंगे। बट उस वक्त आपको करेक्शन भी दिखेगा क्योंकि लोग लोअर लेवल पे लेके ऊपर के लेवल पे बेचते हैं और जो बहुत सारे उतावले हो जाते हैं न्यूज़ के उस पर लेना चाह रहे हैं, झोली भर भर के लेते हैं, जो इंटरनेट की भाषा है, तो वो थोड़ा सा आप अवॉइड करने की कोशिश करिए, स्पेशली नए इन्वेस्टर्स। अब देखिए ये आप बातें इसलिए महत्वपूर्ण हैं, बहुत सारे लोग जो एक्साइटेड हो जाते हैं खबर की वजह से, तो उन लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत एक तरह से आप फॉलो करना चाहिए, पता सबको है लेकिन फॉलो नहीं हो पाता। देखिए अगर हम ये इसको कैंडल को देखें तो 103 इसका ओपन हुआ है और हाई किया है एक सौ बत्तीस रुपया पैंतालीस पैसा, लो किया है एक सौ तीन रुपया दस पैसा, क्लोजिंग आई है एक सौ इकतीस रुपया साठ पैसा। यानी मीन्स इसका जो सपोर्ट हम अगर देखें एक सौ तीन रुपये, यानी मीन्स हंड्रेड रुपीज़ के आसपास, बट बहुत नीचे की तरफ हो जाएगा। जैसे अगर आप यहाँ पे ले रहे हैं बहुत नीचे की तरफ हो जाएगा, वो आप बेटर देन वो कर सकते हैं 119 और 120 के आसपास का एक सपोर्ट ले सकते हैं या स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, जो स्टॉप लॉस के द्वारा कारोबार करते हैं। और इसमें हल्की सी गिरावट होने दीजिए, या तो फिर जैसे कि अगर आपको 110 और 105, 115 के आसपास मिलता, तब देखिए, तब सिचुएशन के हिसाब से, ये नहीं कि एकदम से आप उसमें कूद जाएं या अपना अच्छा खासा अमाउंट उसमें लगा दें, उस तरह से नहीं। जैसे कि आप एटी रुपीज़ के आसपास से डरे सहमे से लिए लोगों ने, अच्छा खासा रिटर्न उनको मिला, बट सबसे बड़ी जो अभी कोविड से पहले जिन्होंने लिया तो उनके लिए अभी अच्छा खासा रेट आ सकता है, बट थोड़ा सा और समय लगेगा उसमें। तो एक सौ बयालीस रुपये का इसका अच्छा खासा एक रेजिस्टेंस है ऊपर की तरफ हम देखें हैं तो देखिए ये दिखा रहा है 135, इस कैंडल को अगर पूरा भरता है तो 135, 136, यहाँ पे हल्का सा एक आपको गिरावट मिल सकती है, वो सपोर्ट होगा 119 का। ये डेली वाइज मंथली वाइज की बात बता रहे हैं। और अगर ये ऊपर की तरफ यानी मीन्स अच्छा ग्रोथ, अच्छा इसका रेवेन्यू आता है नेक्स्ट उसमें, तो आपको डेफिनेटली 160 से 170 तक जाता हुआ दिख सकता है। बट ये समय लगा, हो सकता है कि दिवाली में जाए, बट ये है कि आ, जो गाड़ियाँ कितनी बिक रही हैं, किस तरह से अभी मैनेजमेंट डेप्ट कम करेगा आने वाले दिनों में, क्योंकि 2-3 महीने में ये खबरें बनी रहेंगी, नेक्स्ट 6 मंथ एक साल तक इस तरह की खबरें बनी रहेगी। और मैनेजमेंट ने ये कहा कि इस साल लगभग 50% कम हो जाएगा, तब तो स्टॉक बहुत ऊपर की तरफ चला जाएगा, बट ग्रोथ भी होनी चाहिए, ये भी ध्यान रखिएगा। तो गिरावट में इसमें मौका ढूंढिए, वो बेटर है आपके पास। अगर आप मारुति में हैं या क्योंकि हर किसी का अपना पसंदीदा स्टॉक होता है, Tata मोटर में है, जो एन चंद्रशेखरन चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा है कि आने वाले 3 साल में zero debt हो जाएगा, तो डेफिनेटली स्टॉक ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखेगा। बट इसमें हर गिरावट में आप नज़र रखिए तो स्टॉक ऊपर की तरफ जाता हुआ दिख सकता है। फिलहाल ये खबर है, खबर की वजह से आप ले रहे हैं, झोली भर के ले रहे हैं, थोड़ा सा आप अवॉइड करिए, अपने पॉकेट के रिस्क के अनुसार दो थोड़ा सा समय दे सकते हैं। खबर आई है Tata मोटर की तरफ से, उसको बताने की कोशिश थी, मैनेजमेंट की तरफ से जो खबर आई उसको बताने की कोशिश थी और टेक्निकल एनालिसिस बताने की कोशिश थी। व्यू ये रहेगा कि जो लंबे समय के लिए बने हुए हैं Tata motors में बने रहिए, जो है कि करेक्शन होने दीजिए, गिरावट होने दीजिए, उस वक्त इसमें नज़र रखिए, उसी के अनुसार अपना ट्रेड करिए और जो लंबे समय के लिए बने हुए हैं तो उनको होल्ड करना चाहिए। ये Tata मोटर का अपडेट था आप लोगों के लिए, ये Tata मोटर का एनालिसिस और विश्लेषण था। अगर आप internet YouTube channel India Dheeraj Singh को देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करिए। आप लोगों को इसी तरह से इंडिया का जो share market है, स्टॉक मार्केट है, उसका अपडेट, एनालिसिस सारा कुछ लेटेस्ट देने की कोशिश करते हैं। यूट्यूब की तरफ से आपको नोटिफिकेशन मिलता है जब भी वीडियो अपलोड होगा। फिर कोई नया वीडियो लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।